हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम दीपक जैन है और मैं हूँ founder Infinity Gains LLP। So friends, अगर आप एज अ Insurance कंसल्टेंट काम करना चाहते हैं तो आपको किसी ना किसी Life Insurance कंपनी या General Insurance कंपनी या Health Insurance कंपनी के थ्रू IC 38 का एक एग्जाम पास करना होता है और ये एग्जाम कंडक्ट किया जाता है IRDA की तरफ से। जब आप Insurance कंपनी के थ्रू ये एग्जाम में अपीयर करते हैं तो आपको एक घंटे का एग्जाम के लिए अपीयर होना होता है। इस एग्जाम के अंदर 50 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं और हर क्वेश्चन के सही आंसर के लिए आपको एक नंबर मिलता है। पास होने के लिए आपको मिनिमम 17 मार्क्स यानी कि 17 मार्क्स आपको मिनिमम लाने होते हैं। आप जब ये एग्जाम दे रहे होते हैं तो ये एग्जाम ऑनलाइन एग्जाम होता है। आप जैसे ही कंप्यूटर के ऊपर या सिस्टम के ऊपर एक घंटे के बाद एग्जाम, अ, अपना सबमिट करते हैं, सेम टाइम पर यानी उसी समय आपको आपका रिजल्ट आपकी स्क्रीन पर शो करता है। सो फ्रेंड्स, अब इंपॉर्टेंट बात ये आती है कि जो क्वेश्चंस आते हैं इस एग्जाम में वो किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं और, अ, हमें किस तरीके का मटेरियल या किस तरीके का स्टडी मटेरियल हमें पढ़ना चाहिए सो that हम इस एग्जाम को पास कर पाएं। सो फ्रेंड्स, हमारी टीम ने पिछले काफी वर्षों के एक्सपीरियंस के बेसिस पर आज आप लोगों के लिए एक पासिंग मंत्रा तैयार किया है और इस पासिंग मंत्रा में हमने, अ, 188 यानी कि 188 क्वेश्चंस सेलेक्ट किए हैं। तो आज हम, अ, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में इन 188 क्वेश्चंस को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। सो फ्रेंड्स, आइए सबसे पहले हम बात करते हैं पासिंग मंत्रा की। स्टार्ट करते हैं पासिंग मंत्रा। सो फर्स्ट क्वेश्चन जो कि आ सकता है, अ, वो है for an Insurance policy nomination is allowed under dash of the Insurance Act 1938। इसमें आपको चार ऑप्शन दिए जाते हैं। तो, अ, first option is section 10, second option is section 38N, third option is sec-, section 39, fourth option is section 45. So for an Insurance policy nomination is allowed under section 39 of the Insurance Act 1938. इसका ऑप्शन रहेगा सेक्शन सी।
नेक्स्ट हम बात करते हैं, Vivek is 25 years old and healthy. He leads a normal life and is non-smoker and don't take alcohol. If he applies for a policy, what would be the decision of underwriter? So Vivek एक 25 years old and healthy lifestyle जीते हैं. He leads a normal life and non-smoker है वो, अल्कोहल भी नहीं लेते हैं. If he applies for a policy, what would be the decision of underwriter? अगर वो पॉलिसी के लिए अप्लाई करते हैं तो अंडरराइटर का क्या डिसीजन होगा? चार ऑप्शन आएंगे इसमें. Charge extra premium, decline the policy, charge ordinary rate, put a lien to the policy. So इसका जो ऑप्शन रहेगा वो रहेगा, करेक्ट uh, ऑप्शन रहेगा वो रहेगा C, charge ordinary rate. Third question की हम बात करते हैं. <clears throat> While applying for an insurance policy, one need to maintain uberrimae fides. What do you understand from this? So friends, यहाँ पर, uh, उबरीमा फाइट्स करके एक, uh, थ्योरम है जिसको की डिस्कस किया गया है. तो ए सेक्शन ए, uh, ऑप्शन रहेगा disclose only what is asked. Every party to the contract must disclose all material facts relating to the subject matter. C option रहेगा not required to disclose information related to risk. Information related to risk may or may not be disclosed. So बहुत सिंपल है, अगर आप किसी एक लीगल कॉन्ट्रैक्ट में आना चाह रहे हैं तो जो भी आपके, अ, मटेरियल फैक्ट्स हैं वो आपको डिस्क्लोज करने होंगे और इसका करेक्ट आंसर रहेगा B, every party to the contract must disclose all material facts relating to the subject matter. Fourth question की हम बात करते हैं, which of the following is not a benefit of life insurance. चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें इन चारों में से कौन सा जो है ऑप्शन वो Life Insurance का बेनिफिट नहीं है। Life insurance provides protection, yes protect करता है life insurance. B, life insurance business earns forex for our country. Life insurance generates fund for social development. Life insurance helps in securing future financial goals. So इसमें जो इसका करेक्ट आंसर है, which of the following is not a benefit of life insurance, इसमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि Life Insurance का बेनिफिट नहीं है। बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, life insurance business earns forex for our country. तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा बी। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की, who is the owner of the policy in a proposed case. यानी कि जब एक पॉलिसी प्रपोज की जाती है तो उस पॉलिसी का ओनर कौन होता है। चार ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, life insured, beneficiary, none of them, nominee. तो इसका करेक्ट आंसर है ए, लाइफ इंश्योर्ड।
देन हम बात करते हैं सिक्स क्वेश्चन की। Disputes exceeding 100 lakhs will be filed with. तो अगर कोई भी पॉलिसी के अंदर 100 लाख से ऊपर का जो क्लेम होता है उसका डिस्प्यूट या सेटलमेंट यानी कोर्ट में कहां पर वो अप्लाई किया जा सकता है, कहां पर वो कंप्लेंट की जा सकती है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, district forum, national commission, state commission, ombudsman. So 100 लाख से ऊपर का जो केस है वो नेशनल कमीशन के थ्रू उसका सॉल्यूशन मिलेगा। सेवेंथ क्वेश्चन की बात करते हैं, what measures you will suggest to stop money laundering, यानी कि मनी लॉन्ड्रिंग को स्टॉप करने के लिए कौन सा ऑप्शन बेस्ट रहेगा। चार ऑप्शन दिए गए हैं, strict KYC process to be followed, can not be checked, can be controlled intervention, IRDA can check. तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा strict KYC process to be followed, यानी कि पॉलिसी देने के समय पर स्ट्रिक्ट केवाईसी जो है वो क्लाइंट से अगर लिया जाएगा तो मनी लॉन्ड्रिंग का जो इशू है उसको स्टॉप किया जा सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं question number 8, which of the following statement is true with regards to health policy, यानी एक हेल्थ पॉलिसी के लिए uh, कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। नीचे चार स्टेटमेंट दी गई है, उसमें बात करते हैं। One can take treatment benefit immediately after issuance of the policy. There is a minimum waiting period of 45 days. However, can avail benefits in case of an accident. There is a minimum waiting period of 30 days. However, can avail benefit in case of an accident. He can avail benefit for all diseases and ailments after 30 days. So, एक हेल्थ पॉलिसी के अंदर कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ऑप्शन सी यहां पर दिया गया है, there is a minimum waiting period of 30 days, यानी कि किसी भी health Insurance पॉलिसी में 30 डेज का वेटिंग पीरियड होता है। However can avail benefit in case of an accident, और फ्रेश पॉलिसी अगर आप लेते हैं और एक्सीडेंट के केस में डे वन से पॉलिसी आपकी स्टार्ट होती है, यानी कवरेज देती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की, which of the following is a product where life insurance is provided by a life insurance company and health cover is provided by a non-life insurance company. चार ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, तो कॉम्बो प्रोडक्ट्स, जन आरोग्य बीमा पॉलिसी, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। सो इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, कॉम्बो प्रोडक्ट्स।
नेक्स्ट फ्रेंड्स हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की। For the benefit of a married women which policy you would suggest? So इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। मैरिड uh, वुमेन की सेफ्टी के लिए फ्रेंड्स एक एक्ट होता है, इसको बोलते हैं मैरिड वुमेन पॉलिसी एक्ट, जिसके की अंदर uh, अगर हस्बैंड की डेथ होती है तो uh, पूरा का पूरा पैसा मैरिड वुमेन को मिलता है। uh, इसको हम uh, बहुत सिंपल तरीके से कह सकते हैं, अगर हस्बैंड की कोई बैंक से लाइबिलिटी या लोन चल रही है तो इवन बैंक भी uh, उस पैसे को, जो पॉलिसी वाला अमाउंट है उसको हाथ नहीं लगा सकता है। सो, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, money back, endowment, policy under MWP act, pension. तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा पॉलिसी अंडर एमडब्ल्यूपी एक्ट। आइए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 11। In case of maturity in MWP Act, the maturity proceeds are paid to policy holder, trustee या बेनिफिशियरी, नॉमिनी और लाइफ अश्योर्ड। तो इसका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, ट्रस्टी और beneficiary. Question number 12, which of the below statement is true with respect to respect of MRTA policy? Question number option A, decreasing term insurance policy, increasing term insurance policy, sum assured remain the same, none of the above. So इसका करेक्ट आंसर रहेगा decreasing term insurance policy. Question number 13, Ram was diagnosed with a disease and doctors have declared that he will survive for just one more month. What type of risk it is? So Ram diagnose हुए एक डिजीज से और डॉक्टर ने डिक्लेयर किया कि ये सिर्फ नेक्स्ट एक मंथ तक सर्वाइव रहेंगे। तो ये किस तरीके का रिस्क है? ये इस तरीके का रिस्क है या इसको ऐसा रिस्क माना जाएगा जो हमें पहले से पता है? तो इसमें चार ऑप्शन है, pure risk, speculative risk, fundamental risk और cap, cap, catastrophic risk. So friends इसका जो करेक्ट आंसर है वो है प्योर रिस्क। नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14। Vikram met with an accident and died. His family received monetary benefit from a insurance company. What this benefit is known as? चार ऑप्शन दिए गए हैं कि विक्रम, इसमें क्वेश्चन पूछा गया है Vikram met with an accident और एक्सीडेंट की वजह से उनकी डेथ हो गई है, Insurance कंपनी की तरफ से उन्हें मॉनेटरी बेनिफिट मिला है और इन चार ऑप्शंस में ये कौन सा बेनिफिट कहलाएगा? Maturity benefit, death benefit, survival benefit, surrender benefit. So क्योंकि एक्सीडेंटल डेथ हुई थी और डेथ की वजह से, डेथ की, के बाद Insurance कंपनी ने उनको मॉनेटरी बेनिफिट दिया, तो इसका करेक्ट आंसर है B, death benefit.
Fifteenth question, Rohit bought an insurance plan against a loan and the insurance cover decreases every year with respect to the remaining loan amount. What type of insurance is it? First option is increasing term insurance, decreasing term insurance, money back and endowment. तो इसका करेक्ट आंसर है decreasing term insurance, MRTA. Sixteenth question, the policy has an option to grant an additional period of time to pay the premium after it has become due. What is the standard length of grace period? So चार ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, 15 days from due date, 7 days from the due date, 1 month और 31 days from the due date, 45 days. So इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, 1 मंथ और 31 days from the due date. Seventeenth question की बात करते हैं। Reinsurance can be done in the way of first group insurance, treaties, facultative reinsurance. तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, only one is correct, first and second both are correct, second and three both are correct, all three are correct. So इसका करेक्ट ऑप्शन है या करेक्ट आंसर है option C, second and three both are correct. Eighteenth question पर आते हैं। In case of dash, a company express the bonus as a percentage of basic benefit and already attached bonuses. चार ऑप्शन दिए गए हैं, reversionary bonus, interim bonus, terminal bonus, persistency bonus. तो इसका करेक्ट आंसर है रिवर्जनरी बोनस। नेक्स्ट हम बात करते हैं question number 19। The process of classifying similar risk equally to charge same premium is known as. चार ऑप्शन दिए गए हैं, risk assessment, numerical assessment, accurate assessment, type assessment. तो option A is correct, risk assessment. Question number 20, Ajay applies for a policy and was asked to undergo medical test. What type of underwriting it is? Ajay एक हेल्थ एक पॉलिसी के लिए अप्लाई करते हैं और उनको मेडिकल टेस्ट में जाने के लिए प्री पॉलिसी चेकअप के लिए बोला जाता है। What type of underwriting is it is? तो ये किस तरीके की अंडरराइटिंग है? चार ऑप्शन है, financial underwriting, medical underwriting, non medical underwriting और line. So option B is correct, medical underwriting.
Question number 21, who devised the concept of HLV? HLV जो कॉन्सेप्ट है वो किसने डिवाइज्ड किया था, ये पूछा जाएगा। चार ऑप्शन आएंगे, आपको चार में से एक सेलेक्ट करना है। तो first one is professor Hardley, professor Comte, professor Hübener, British Council. So option C is correct, professor Hübener. Question number 22, which among the following is an intangible product? So चार ऑप्शन दिए गए हैं। इनटेंजिबल का मतलब ये होता है कि ऐसा, अ, प्रोडक्ट जिसको हम देख ना पाए। सो चार ऑप्शन दिए गए हैं। कोलगेट को हम देख सकते हैं, स्मार्टफोन को हम देख सकते हैं, अ, option C life insurance, none of the above. So option C life insurance is correct because life insurance is a promise जिसको कि हम देख नहीं सकते, अ, तो Life Insurance को एक इंटेंजिबल प्रोडक्ट बोला जाता है। Question number 23, Vishal Gupta's insurance claim was denied by insurance company. In case of a denial, what is the option available to Vishal Gupta apart from the representation to the insurer? So question ये है कि विशाल गुप्ता का insurance claim insurance company deny कर देती है, तो विशाल गुप्ता जी के पास कौन-कौन से ऑप्शन है, अ, insurance कंपनी के पास अपना केस प्रेजेंट करने के अलावा? सो विशाल गुप्ता के पास ऑम्बड्समैन, कंज्यूमर फोरम, कोर्ट। तो option D is correct, all of the above, यानी कि वो अपने केस या मैटर के सॉल्यूशन के लिए इन तीनों में से कहीं पर भी जा सकते हैं। Option D is correct, all the above. Question number 24, as per IRDA guidelines, a dash third grace period is allowed for renewal of individual health policy, यानी कि आपको आपकी health insurance पॉलिसी रिन्यूअल करने के लिए कितना समय दिया जाता है। तो आपकी जो भी लास्ट डेट है, लास्ट डेट के बाद नेक्स्ट 31, 1 मंथ और 31 डेज, यानी कि आपको 31 डेज का समय मिलता है अपनी पॉलिसी, हेल्थ पॉलिसी को रिन्यू करने के लिए। As per guidelines, question number 25, as per guidelines, maximum time which insurer should settle a death claim when all documents are collected and without investigation is within. So as per guidelines, maximum time with which insurer, एक इंश्योरर को एक डेथ क्लेम सेटल करने में लिए, के लिए मैक्सिमम कितना समय, अ, लेना चाहिए? तो चार ऑप्शन आते हैं, 180 डेज, 30 डेज, 45 डेज, 15 डेज। तो 30 days is the correct answer for this question. 26 question की बात करते हैं। As per IRDAI regulations 2002, a claim under a life insurance policy shall be disputed within dash days. तो इसका करेक्ट आंसर है एक Life Insurance पॉलिसी को एक, अ, क्लेम विद इन 30 डेज में उसका, अ, सॉल्यूशन देना चाहिए। ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन की बात करते हैं।
<clears throat> Identify, identify under which type of policy the claim payment is made in the form of periodic payments. So, uh, ऐसे कौन सा ऑप्शन है जहाँ पर कि पीरियोडिक यानी कि, uh, हर पाँच साल में, चार साल में इंश्योरर की तरफ से, अ, पॉलिसी होल्डर को अमाउंट वापस किया जाता है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, Term Plan, money back plan, child plan, online plan. तो money बैक प्लान एक ऐसा प्लान ऑप्शन होता है जहाँ पर कि एक, अ, लिमिटेड एक, अ, टाइम पीरियड के बाद, अ, कुछ कुछ अमाउंट वा-, वापस किया जाता है। Question number 28, why is heredity history is important in medical underwriting? तो हेरिडिटी हिस्ट्री मेडिकल अंडरराइटिंग के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? ऑप्शन, चार ऑप्शन दिए गए हैं। To know all about the family of the proposer, it help analysing risk by the underwriter, to keep record, all of the above. तो correct answer is it help analysing risk by the underwriter. So underwriting, underwriter को इसमें हेल्प, अ, मिलती है, अ, क्लाइंट का रिस्क, अ, चेक करने में। नेक्स्ट हम बात करते हैं question number 29, uh, in insurance policy assignment is allowed under dash of the Insurance Act 1938. So insurance policy assignment Insurance Act, Insurance Act 1938 के कौन से एक्ट के अंदर है? सो, चार ऑप्शन दिए गए हैं, सेक्शन 39, सेक्शन 31, सेक्शन 38, सेक्शन 25। तो आपको सेक्शन 38 पर टिक करना होगा। What is the full form of IRDAI? चार ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, Insurance Regulatory and Development Authority of India, Insurance Regulatory and Development Agent of India, Insurance Rules and Development Authority of India, Insurance Regulations and Defined Authority of India. So इसका करेक्ट आंसर है Insurance Regulatory and Development Authority of India. Question number 31, which is the first part of standard insurance policy document? एक स्टैंडर्ड पॉलिसी डॉक्यूमेंट में फर्स्ट पार्ट कौन सा होता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, प्रीमेबल, शेड्यूल, एक्सक्लूजन, एंडोर्समेंट। तो B is correct answer, schedule is the right answer. Question number 32, which is not a valid address proof? इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट एड्रेस प्रूफ नहीं है? PAN card, voter ID, passport, driving licence. तो अगर आप देखेंगे तो पैन कार्ड के ऊपर एड्रेस नहीं होता और वो एक वैलिड एड्रेस प्रूफ नहीं है, तो PAN card is the correct answer.
Question number 33. The application document used by used for making the proposal is commonly known as the, चार ऑप्शन दिए गए हैं, proposal form, application form, both are correct, both are wrong. So, uh, the application document used for making the proposal is commonly known as the proposal form. यानी कि जब आप, uh, कंपनी में अपना फ्रेश, uh, प्रपोजल फॉर्म सबमिट करते हैं तो उस, uh, फॉर्म को प्रपोजल फॉर्म बोला जाता है। So option A is the correct answer. In case the policy holder is not satisfied with the policy, he or she can return the policy within the dash of receiving of the policy documents. So अगर आपने पॉलिसी परचेज की है और अगर आप उस पॉलिसी से खुश नहीं है तो पॉलिसी डॉक्यूमेंट रिसीव होने के बाद आप कितने समय के बाद उस पॉलिसी को कंपनी को सरेंडर कर सकते हैं और अपना, अ, पॉलिसी का पेमेंट वापस ले सकते हैं। इसको बोलते हैं फ्री लुक पीरियड। सो चार ऑप्शन दिए गए हैं। Uh, option A is 30 days, option B is 15 days, option C is 45 days, then option D is cannot return. So option B 15 days is the correct answer. Question number 35, a cycle rickshaw puller's life is in with hazard, which is a cycle rickshaw puller's life is in which hazard? तो कौन से हजार्ड में साइकिल रिक्शा पुलर की लाइफ आती है? तो इसको, अ, चार ऑप्शन दिए गए हैं, moral hazard, physical hazard, occupational hazard, all of the above. इसका करेक्ट आंसर है option B, physical hazard. Question number 36, which among the following is a wealth accumulation product? चार ऑप्शन दिए गए हैं, traditional insurance product, shares and mutualfunds, term plan, all of the above. Which among the following is a wealth accumulation product? ऐसा इन चारों में से कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जहां पर हम अपनी वेल्थ एक्यूमुलेट कर सकते हैं और बढ़ा सकते हैं? तो option B is the correct answer, shares and mutualfunds. Question number 37, which among the following is not an objective of tax planning? चार ऑप्शन दिए गए हैं, tax evasion, buying insurance plans, buying PPF, buying ELSS. So option A is correct, tax evasion. Question number 38, what are essential of valid contract? चार ऑप्शन दिए गए हैं, offer and acceptance, consideration, capacity to contract, और ऑप्शन डी है ऑल ऑफ द अबव। तो इसका करेक्ट आंसर है all of the above. Question number 39.
Simple calculation of HLV. PA income is 1.25 lakh, what would be? तो इसका आंसर है 10 to 15 times of annual income. Question number 40. Who is licensing authority of advisor in insurance sector? So IRDAI यानी Insurance Regulatory and Development Authority of India is the correct answer. So friends, अभी 188 questions हैं हमारे पास, 40 questions यानी कि 40 questions हम लोगों ने अभी तक डिस्कस किए हैं और नेक्स्ट आगे 41, अ, के ऑनवर्ड्स हम लोग पार्ट 2 में कवर करेंगे।